नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Veeru Dwivedi education hub पर। उम्मीद करता हूं कि आप बेहतर होंगे, आपका परिवार बेहद उम्दा होगा डियर। आज हम बात करेंगे पर्यावरण अध्ययन के टॉप 25 प्रश्नों की, जो कि आगे आने वाला यूपी टेट हो या सुपर टेट हो या कोई भी शिक्षक भर्ती हो या ऐसी कोई भी परीक्षा हो जहां EVS से प्रश्न आते हैं डियर, तो ये वीडियो उसके लिए एकदम इंपॉर्टेंट और रामबाण साबित होगा। तो आइए शुरू करते हैं। पहले प्रश्न पर चलते हैं। पारिस्थितिक संतुलन के हिसाब से कितने क्षेत्र पर वन क्षेत्र होना जरूरी है? 18%, 22 या 33 या 22? तो पारिस्थितिक संतुलन के हिसाब से जो वनों का क्षेत्र है वो 33% होना जरूरी है डियर। सी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। अभी हम चल रहे हैं 28% पर, यानी कि 5% अभी कम है डियर। नोट डाउन कर लीजिएगा। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। किन चट्टानों में वनस्पति और जीव जंतुओं का जीवाश्म पाया जाता है? आग्नेय, अवसादी, कायांतरित या ए और बी दोनों? तो अवसादी चट्टान में वनस्पति और जीव जंतुओं का जीवाश्म पाया जाता है डियर। बी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। भारत का पर्यावरण शिक्षा केंद्र कहाँ पर स्थित है? सूरत, अहमदाबाद, मुंबई या दिल्ली? तो जो भारत का पर्यावरण शिक्षा केंद्र है डियर वो स्थित है अहमदाबाद में। बी ऑप्शन एकदम सही है। अहमदाबाद जो है गुजरात राज्य का एक प्रसिद्ध शहर है और ये ताप्ती नदी के किनारे बसा हुआ शहर है डियर। नोट डाउन कर लीजिएगा। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। वन महोत्सव किसने शुरू किया था? जवाहरलाल नेहरू, राजीव गांधी, के एम मुंशी या अन्य ने? तो इसकी जो शुरुआत थी वो के एम मुंशी ने की थी। सी ऑप्शन एकदम सही है। 1960 में कन्हैयालाल मणिकनाथ मुंशी, जिन्हें हम के एम मुंशी के नाम से जानते हैं, इन्होंने वन महोत्सव की शुरुआत 1960 में की थी। और वन महोत्सव प्रतिवर्ष 1 जुलाई से 7 जुलाई यानी कि जुलाई के प्रथम सप्ताह में हम वन महोत्सव मनाते हैं। डियर नोट डाउन कर लीजिएगा। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। ताजमहल के पीले पड़ने और क्षरित होने का कारण क्या है? वायु प्रदूषण, सूर्य की रोशनी, अल्ट्रावायलेट रेंज या अम्लीय वर्षा? ताजमहल जो पीला पड़ रहा है डियर वो बता देंगे एसिड रेन से ही हो रहा है, अम्लीय वर्षा के कारण ये पीला पड़ रहा है। और इसका जो मुख्य रीजन है वो है मथुरा में तेल शोधन रिफाइनरी कारखाना जो चल रहा है, उसी से निकलने वाला जो धुआं है वो आगरा के ताजमहल की दीवारों को बिल्कुल पीला कर रहा है डियर। नोट डाउन कर लीजिएगा। इस दीवारों के पीलापन को हम स्टोन लेप्रोसी भी कहते हैं, दीवारों का कुष्ठ रोग भी इसी को कहते हैं, अम्लीय वर्षा को, ये भी आप नोट कर लीजिएगा। अब बात आई है अम्लीय वर्षा की, तो साथ ही साथ बताते हैं कुछ फैक्ट आपको। अम्लीय वर्षा सबसे पहले 1972 में स्वीडन में हुई थी डियर, नोट डाउन कर लीजिएगा, 1972 स्वीडन में। लेकिन अगर पूछ ले कि अम्लीय वर्षा सबसे ज़्यादा होती कहाँ है तो आपका उत्तर आएगा नॉर्वे। अगर पूछ ले भारत में सबसे पहले अम्लीय वर्षा कहाँ हुई थी तो आप बताएंगे कि भारत में सबसे पहले अम्लीय वर्षा की शुरुआत मुंबई में हुई थी डियर। मुंबई में सबसे पहले अम्लीय वर्षा हुई थी, नोट डाउन कर लीजिएगा इतने फैक्ट एक क्वेश्चन से। चलते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम का मुख्यालय कहाँ है? स्विट्जरलैंड, नैरोबी, जेनेवा या वाशिंगटन डीसी? तो जो संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम को हम शॉर्ट में यूएनईपी भी कह देते हैं और इसका मुख्यालय नैरोबी केनिया में पड़ता है डियर। बी ऑप्शन एकदम करेक्ट है।
बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की, कौन सा राज्य टाइगर राज्य के नाम से जाना जाता है? उत्तर प्रदेश, गुजरात, मध्य प्रदेश या हिमाचल प्रदेश? तो टाइगर स्टेट के नाम से हम मध्य प्रदेश को जानते हैं। सी ऑप्शन एकदम सही है। टाइगर की बात आई है बता दें टाइगर प्रोजेक्ट की शुरुआत 1973 में शुरू की गई थी। वर्तमान में मध्य प्रदेश टॉप पर है। इसमें 524 टाइगर विद्यमान है मध्य प्रदेश में, 522 कर्नाटक में है, दूसरे पायदान पर कर्नाटक है, तीसरे पर उत्तराखंड है और पूरे भारत में इस समय 2950 जो है टाइगर हैं वर्तमान में। नोट डाउन कर लीजिएगा। अब मध्य प्रदेश के बारे में कुछ फैक्ट बताते हैं। मध्य प्रदेश को हम भारत का हृदय भी कहते हैं और इसे सोया प्रदेश भी कहते हैं, क्योंकि मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा सोयाबीन का उत्पादन होता है। डियर नोट कर लीजिएगा। चलते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। राष्ट्रीय पर्यावरण अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? नागपुर, कानपुर, दिल्ली, सूरत। तो राष्ट्रीय पर्यावरण अनुसंधान केंद्र को हम नीरी भी कहते हैं डियर, नोट कर लीजिएगा, नीरी। और नीरी का मुख्यालय कहाँ है? नागपुर में है। ए ऑप्शन एकदम करेक्ट है डियर। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी लगभग होती है 55 किलोमीटर, 111 किलोमीटर, 222 किलोमीटर या अन्य। तो दो अक्षांश रेखाओं के बीच की जो दूरी होती है डियर, वो होती है 111 किलोमीटर। बी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। Indian Institute of Forest Management है, यानी कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की कहाँ स्थापना हुई थी? ये तो विश्व लेवल पर आ रहा है, लेकिन यहाँ पूछ रहा है इंडियन इंस्टीट्यूट, यानी कि इंडिया की बात कर रहा है, तो आप मार देंगे देहरादून। ए ऑप्शन एकदम सही है, इंडिया में ये देहरादून में पड़ता है Indian Institute of Forest Management. बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। सहतूत रेशम का उत्पादन सर्वाधिक किस राज्य में होता है? तो बता दें तो सहतूत रेशम से हम कोकून से ही तैयार करते हैं और वर्तमान में इसका जो उत्पादन है वो सबसे ज़्यादा मिजोरम में हो रहा है। ये नोट कर लीजिएगा, सी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की, किस कारण किस स्टोन कैंसर होता है? तो मैं आपको बता चुका हूँ स्टोन लेप्रोसी, जिसे हम दीवारों का कुष्ठ रोग भी कहते हैं, वो किससे होता है? अम्लीय वर्षा से होता है डियर। तो ए ऑप्शन में लिखा है अम्ल वर्षा और वही इसका बिल्कुल सही ऑप्शन है। और अम्लीय वर्षा के लिए सल्फर डाइऑक्साइड जो है मुख्य रूप से जिम्मेदार है, नहीं डियर, नोट कर लीजिएगा। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की, विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? 28 मार्च, 28 फरवरी, 21 मार्च, 7 अप्रैल या 22 अप्रैल को। तो जो विश्व पृथ्वी दिवस है डियर, वो हम मनाते हैं 22 अप्रैल को। डी ऑप्शन एकदम सही है। जो 7 अप्रैल आप लिखा देख रहे हैं, इसके में डब्ल्यू एच ओ की स्थापना दिवस मनाते हैं हम 7 अप्रैल को डियर। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की, बेल्ट घास के मैदान कहाँ पर हैं? ब्राजील, अमेरिका, अर्जेंटीना या साउथ अफ्रीका में? तो जो वेल्ट घास के मैदान है डियर, वो पाए जाते हैं साउथ अफ्रीका में। डी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की, पादपों और जंतुओं के जीवाश्म के लिए जाना जाने वाला राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? काजीरंगा है, माधवगढ़ है, सिमलीपाल है या फासिल राष्ट्रीय उद्यान है? तो पादप और जंतुओं के जीवाश्म के लिए जो जाना जाने वाला राष्ट्रीय उद्यान है डियर, उस राष्ट्रीय उद्यान को हम फासिल राष्ट्रीय उद्यान के नाम से जानते हैं। डी ऑप्शन एकदम सही है। अब फासिल राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पड़ता है? तो ये पड़ता है एमपी मध्य प्रदेश में डियर।
बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की, हेमिस राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उड़ीसा या मध्य प्रदेश? तो अगर ऐसे प्रश्न पूछता है तो आप तो मार देंगे जम्मू कश्मीर बिना कोई शंका के हेमिस नेशनल पार्क। लेकिन अगर ऑप्शन में लद्दाख मिलता है डियर तो मैं आपको बता दूं जम्मू कश्मीर से अभी लद्दाख यून, अलग अलग यूनियन टेरिटरीज बना दी गई हैं, तो अब लद्दाख में पड़ता है हेमिस डियर। अगर ऑप्शन में लद्दाख मिल रहा है तो आप सीधे लद्दाख मारिएगा, क्योंकि हेमिस नेशनल पार्क अब लद्दाख में पड़ता है। और हेमिस नेशनल पार्क मैं आपको बता दूं भारत का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है डियर। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की, मानव द्वारा निर्मित जो उपग्रह हैं कहाँ पर स्थापित होते हैं? बाह्य वायुमंडल में, अंतः वायुमंडल में, क्षोभ मंडल में या आयन मंडल में? तो बता दें जो मानव द्वारा निर्मित उपग्रह है डियर वो स्थापित होते हैं बाह्य वायुमंडल में। ए ऑप्शन एकदम करेक्ट है डियर। क्षोभ मंडल में समस्त मौसमी घटाएं, समस्त मौसमी घटनाएं जो बरसात, आंधी, तूफान आप देखते हैं ये इसी क्षोभ मंडल में ही होती हैं डियर। और समताप मंडल में हमारी ओजोन लेयर पाई जाती है, ये नोट रखिएगा। और आयन मंडल में रेडियोधर्मी तरंगें पाई जाती हैं डियर। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड किस प्रदूषण को मापने की इकाई है? वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, मृदा प्रदूषण या रेडियोधर्मी प्रदूषण? तो बायो ऑक्सीजन डिमांड यानी कि बीओडी ये जो है जल प्रदूषण के मापने की इकाई है और बी ऑप्शन में जल प्रदूषण लिखा है, वही एकदम करेक्ट आंसर है। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की, विश्व वन्य जीव संरक्षण कोष कहाँ पर स्थित है? ये आया डब्ल्यू डब्ल्यू एफ, और डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का जो मुख्यालय है डियर वो स्विट्जरलैंड में स्थित है। बी ऑप्शन एकदम सही है। और जो इसका प्रतीक चिन्ह है वो ज्वाइंट पांडा है डियर, नोट डाउन कर लीजिएगा। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की, विश्व वानिकी दिवस कब मनाया जाता है? 21 मार्च को, 22 मार्च को, 3 अप्रैल को, 22 अप्रैल को। तो जब विश्व वानिकी दिवस है डियर वो हम मनाते हैं 21 मार्च को। ए ऑप्शन एकदम सही है। 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाते हैं, 22 अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस मनाते हैं और 22 मई को जैव विविधता दिवस मनाते हैं डियर। सीरीज से याद कर लीजिएगा। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की, एथलीट फ्रूट बीमारी का लक्षण क्या है? जो पैर आपके होते हैं दोनों उंगलियों के बीच में आप देखते होंगे खाज टाइप का हो जाता है, खुजलाने खुजलाते हैं जब आप, वही होता है एथलीट फ्रूट। ये किससे होता है? जीवाणु, कवक, प्रोटोजोआ या निमेटोड से। तो ये एक फंगाई रोग है डियर, कवक से होता है। बी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की, पौधे किस रूप से नाइट्रेट प्राप्त करते हैं? तो नाइट्रेट, नाइट्रेट से प्राप्त करते हैं, अमोनिया से, नाइट्रोजन से या अन्न से। तो ये नाइट्रेट के रूप में ही नाइट्रेट को प्राप्त कर लेते हैं। ए ऑप्शन एकदम करेक्ट है डियर। चलते हैं आज के अगले और अंतिम प्रश्न की ओर। किस देश को वनों का देश कहा जाता है डियर? क्या भारत को, नेपाल को, कांगो को या चीन को? तो वनों का देश जो कहा जाता है डियर वो कहा जाता है कांगो गणराज्य को। सी ऑप्शन एकदम सही है, कांगो को हम वनों का देश कहते हैं डियर। अब बात आई है कांगो की, तो बता दें कांगो एक नदी भी है और वही कांगो नदी जो भूमध्य रेखा को दो बार काटती है डियर, तो ये साथ ही साथ आप नोट कर लीजिएगा।
ये थे डियर आज का एक दमदार PRACTICE सेट। उम्मीद करता हूँ कि आपको PRACTICE सेट अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें डियर। मिलेंगे जल्द ही आपसे एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thanks for watching my video.